नमस्कार दोस्तों दोस्तों अभी हम मौजूद हैं वेस्ट बंगाल के UttarDinajpur में और UttarDinajpur के Dalkhola में, जहां पे 27 फेब को इलेक्शन होने जा रहा है। और अब तक यहां पे देखा जा रहा है कि टीएमसी ने कैंडिडेट लिस्ट है उस लिस्ट को जारी कर दिया है। तो अब तक हमने वार्ड नंबर 1 और 2 से आपको दिखा चुके हैं कि वहाँ से कौन-कौन से कैंडिडेट हैं। अभी उसी तरह से हम अभी मौजूद हैं Ward No. 3 में जो टीएमसी के कैंडिडेट हैं कैंडिडेट हैं। तो चलिए हम उनसे कुछ बातचीत करते हैं कि उनका इस बार इलेक्शन में, म्यूनसिपलिटी इलेक्शन में खड़े होने का क्या मकसद है। सबसे पहले आप अपने बारे में बता दें कि आपका नाम।
নমস্কার, আমি Sujana Das। তিন নম্বর ওয়ার্ড থেকে আমি তিন নম্বর তৃণমূল কংগ্রেসের প্রার্থী।
তৃণমূল প্রার্থী
আমি তিন নম্বর ওয়ার্ড থেকে জনগণে আমাকে চেয়েছে, সেজন্য আমি এই এই এখন প্রার্থী হয়েছি।
तो मैम, इससे पहले आपका पॉलिटिक्स में कोई था या फिर आप पहली बार इस बार म्यूनसिपलिटी इलेक्शन में खड़े हुए हैं?
এর আগে দুই হাজার তেরোতে আমার স্বামী টিএমসি থেকে দাঁড়িয়েছিল এই ওয়ার্ডেই, তিন নম্বর ওয়ার্ড থেকে।
এই ওয়ার্ডে কিছু ভোটে পরাজিত
হ্যাঁ, কিছু ভোটে পরাজিত হয়েছিল। এবার দেখি সবাই চেয়েছে আমাকে, জনগণ বলল, জন পাশ সবাই পাশে আমার আমার পাশে থাকাতে আমি এবার তিন নম্বর ওয়ার্ড থেকে দাঁড়িয়েছি।
আমার পাশে আছে
দেখি জনগণ কী করে।
तो इस बार जो आप जो इलेक्शन में जो खड़े हुए हैं, टीएमसी की तरफ से आपको म्यूनसिपलिटी में खड़े होने का जो मौका मिला है, तो आपका क्या विज़न है, किन मुद्दों को लेकर के आप चुनाव लड़ेंगे इस बार?
বিদ্যুৎ, রাস্তাঘাট, জল দেখি, এগুলো এগুলো সব আমি এবার যদি টিএমসি থেকে দাঁড়িয়ে জিতে যাই তাহলে আমি এগুলা
অগ্রাধিকার তালিকা রাখবো।
আমি অগ্রাধিকার তালিকায় এগুলো রাখবো।
और सिर्फ 21 दिन बचे हुए हैं इलेक्शन के लिए, तो आप अभी अपने आप को कहाँ पे देख रहे हैं, जनता आपके साथ कितना है?
হান্ড্রেড পারসেন্ট শিওর, সবাই আমার পাশে আছে, আমি অবশ্যই জিতব, বিপুল ভোটে জয়ী হয়ে মমতা দিদিকে এগিয়ে নিয়ে যাব।
तो आपको लग रहा है कि जनता आपके साथ पूरा है और जनता आपको जिता के रहेगी इस बार?
হ্যাঁ, হান্ড্রেড পারসেন্ট।
तो मान लिया कि आप जो है ना चुनाव जीत गए म्यूनसिपलिटी का, तो सबसे पहला काम आप कौन सा करेंगे जनता के लिए?
এখন আমাদের এদিকে রাস্তাঘাট খুবই খারাপ, রাস্তাঘাট, জল, ইলেকট্রিসিটি, সামান্য রাস্তাঘাট খারাপ, এগুলি কাজ করতে হবে, ড্রেন করতে হবে, ড্রেন হয়নি একদম। তারপর রাস্তাঘাটে যে লাইট আছে, লাইটের আর সমস্যা আছে, সেগুলো দেখতে হবে।
तो आप जाते आते अपने जनता के लिए, जिनके थ्रू आप जीतेंगे, जो आपको वोट देंगे, उसके लिए कोई संदेश देना चाहते हैं, कोई मैसेज?
আমি চাই সবাই শান্তিতে ভোট ভোটে অংশগ্রহণ করুক।
মানুষ তার নিজের মতাধিকার প্রয়োগ করুক।
হ্যাঁ মানুষ কী চায় তার মতাধিকার প্রয়োগ করুক, এই বলে আমি।
तो दोस्तों, जिस तरह से अभी जो कैंडिडेट थी यहाँ से Ward No. 3 से, उन्होंने बंगाली में सारे चीज़ कहा। तो आइए जो उनके हस्बैंड है हम उनसे इसका जो है ना हिंदी ट्रांसलेशन में उनसे पूछते हैं।
देखिए, यहाँ का जनता हम लोगों को चाहा है, दल हम लोगों को उसको जो है नॉमिनेशन दिया है, इसलिए खास करके हम, मेरा वाइफ, वार्ड का जितना भी वोटर है सब कोई ममता दीदी को कृतज्ञता जनाते हैं। हैं, स्थानीय जो लीडर है वो सब कोई सबको हमारा तरफ से कृतज्ञता जनाते हैं।
तो आप ये बताइएगा सर, ये चीज़ जिस तरह से हमने नहीं समझा कि जो म्यूनसिपलिटी में मेन जो चार काम देखा जाए, आपका रोड का हो गया, इलेक्ट्रिसिटी हो गया, पानी हो गया, मकान वगैरह हो गया, तो आपके वार्ड में ये कोई कमियां दिख रही हैं अभी?
देखिए, कमियां तो है। यहाँ जो पहले जो यहाँ काउंसिलर हुआ था वो बाहर का था।
जी।
बाहर का काउंसिलर जब यहाँ से जीता था तो उन्होंने दोबारा फिर वार्ड में कभी आया नहीं। खास करके काउंसिलर कोई कोशिश ही नहीं किया ये वार्ड में कोई काम करने के लिए। हम लोग पार्टी का तरफ से चेयरमैन को जाके बार बार जगह बोला है और एक्चुअल हम लोग का गांव का आदमी का तरफ से, ये वार्ड का आदमी का तरफ से काम जो है चेयरमैन को बार बार बोल के हम लोग जो भी करवाए,
वो यानी बार बार बोल के आपने करवाया यानी कि
हम लोग करवाए। काउंसिलर जो है वो नहीं आया था।
तो इसलिए आ, इस बार आप लोगों को क्या उम्मीद है इस बार?
इस बार हम लोग को उम्मीद है कि जनता हम लोगों का साथ है, जनता हम लोगों को भारी मत से जिताएगी और हम लोग जीत के जो वार्ड का जितना भी काम बाकी है, काम कुछ जैसे हम लोग करवाए हैं और काम बाकी भी है, डेवलपमेंट का तो कोई अंत नहीं होता है, जितना भी बाकी है हम लोग कोशिश करेंगे बहुत तुरंत ये सब काम करने के लिए।
तो आपके वार्ड में कोई ऐसा काम जो आपको लग रहा है कि अब तक हो जाना चाहिए था, बाकी है, कोई ऐसा काम?
जैसे ड्रेनेज था, ड्रेनेज है शुरू भी नहीं हुआ अभी, ठीक है, काम काम शुरू नहीं हुआ। ड्रेन जो है हम लोग जीतने के बाद जो है ड्रेन को पहले सबसे सबसे कम वही करेंगे।
सबसे पहला काम, सबसे पहला काम वही करेंगे आप। अपने आ, आ, अपना फील्ड Ward No. 3 में किस तरह से देख रहे हैं आप, कि क्या उम्मीद क्या लग रहा है आपको?
हम लोगों को पूरा उम्मीद है हम लोग हंड्रेड परसेंट श्योर जीतेंगे। ममता बनर्जी जो काम किया है, खास करके पूरा बंगाल में ममता बनर्जी का डेवलपमेंट जो है हर घर में पहुंच गया है।
जी।
जैसे कन्याश्री हुआ, सबुज साथी हुआ, लक्ष्मी भंडार हुआ, ऐसे बहुत सारे प्रकल्प है जो <clears throat> ऐसा कोई घर नहीं है जिसमें ममता बनर्जी का डेवलपमेंट नहीं पहुंचा है। आदमी तो इस बार मतलब क्या बोलेंगे आपको, वोट देने के लिए बेताब है, कब आपका सत्ताईस फरवरी आएगा और TMC को वोट डालेगा।